Hello everyone, this is Manisha Kaushik, your psychic guide and you can reach me on my website www.askmanisha.com कहते हैं मा बनने का सुख जो है वो दुनिया में सब सुखों से उपर है, सबसे बड़ा सुख है पर ऐसा क्यों होता है कि सब कुछ ठीक है, बहुत अच्छा कपल है, आपस में अंडरस्टानिंग बहुत अच्छी है फिर भी जो फीमेल है वो कंसीव नहीं कर पाती, कितनी बार ऐसा होता है कि medically भी चीज़ें जो हैं वो सब आपके favor में हैं कि there is absolutely no problem फिर भी आप कंसीव नहीं कर पाते, शायद कहीं न कहीं वास्तुदोश हो सकता है आईए जानते हैं कि आपके घर में वो कौन से checkpoints हैं जो आपको इस सुख से दूर रख रहे हैं सबसे पहले बात करेंगे आपके bedroom के इस एके बारे में ध्यान दीजेगा कि अगर आपका bedroom जो as a couple आपका जो bedroom है अगर वो main door के बिलकुल सामने आता है तो वो आपके conceive करने में definitely problem create करेगा इसका उपाए क्या है जो आपका doorway है, दोनों के जो doors हैं उनके बीच में आप एक crystal ball hang कर लीजिए जो crystal ball है, that should be yellow in color और उसको ध्यान दीजेगा जब भी हम कोई crystal ball या कोई भी function of crystal हम अपने घर में install करते हैं तो उसको charge होना बहुत ज़रूरी है, तो उसको charge करने का एक proper process होता है अगर आप उसे सीखना चाहते हैं या उसके बारे में जानना चाहते हैं, तो do write in to my team and my team will help you out number two, आपके bedroom के उपर से सीडियां तो नहीं जा रहे हैं, यानि कि इस सीडियों के नीचे आपका bedroom तो नहीं आता अगर आता है, तो it is advisable कि आप अपना bedroom change कर लीजिए, नहीं change कर सकते, तो क्या करिए, हमें लिखिए because we will suggest you a remedy accordingly, क्योंकि अगर सीडियां ऊपर जाती होंगी, तो वो भी आपके, आपको conceive करने में, आपकी life में problem create करेंगी तीसरी बात, आपके bedroom तक आते आते, obstruction तो नहीं है, यानि कि कई बार क्या होता है, कि हम अपने bedroom को सजाने के लिए, उसके अंदर या बाहर, हम कुछ न कुछ उसमें decorate कर देते हैं, मैंने बहुत से घरों में यह देखा है, कि वो कई बार bedroom के ऊपर, जो आपकी entrance है, वहीं पे करते हैं, side से निकल रहे हैं, तो आपकी life में conceive करने में भी दिखते आती हैं, next, अब तो यह तो थी आपके bedroom की बात, एक दिशा जो है, जो सबसे जादा गलत है, आपका bedroom किसी भी दिशा में हो सकता है, बट northeast में कभी भी नहीं होना चाहिए, because northeast को हम पूचा corner, हम prayers का corner मानते हैं, और यहां आपकी sexual life तो disturbed हो ही सकती है, बगर आपके conceive करने में definitely problems आएंगी, घर में अगर southwest corner hollow है, या वहाँ पे आपका जो है, वो नीचे की दोर दबा हुआ है, या water tank आगया है, तो उन घरों में भी conceive करने में definitely ladies को problem देखी गई है, करें क्या, अगर आपका water tank जो है, if there is a probability कि आप उस water tank को southwest से north east में shift कर सकते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा लखी रहेगा, लेकिन अगर वो नहीं कर सकते, तो उसके अंदर आप एक agate crystal जो है, वो डाल दीचे है, उस water tank के अंदर, जो बहुत शी शुब रहेगा, और दूसरा, जो water tank का जो lid है, उसे आप अंदर बहार दोनों साइड से red color का paint कर दीचे, बेड्रूम में जब आप जाएं, बेड की अगर हम बात करते हैं, तो ध्यान दीजेगा, कि अगर आपके बेड्रूम में, सबसे पहले जो बेड है, वो three side open होना चाहिए, कई बार मैंने घरों में देखा है, space constraint भी एक reason होता है, कि ल तो आपके बेड में बराबर जो है, वो जगा होने चाहिए, और बराबर अगर ना भी हो, फिर भी वो three side open होना बहुत जरूरी है, कि आप किसी भी side से जो है, वो बेड से उतर सके, बेड का जो head rest है, वो कभी भी दिवार से नहीं touch करना चाहिए, इन बातों का ध्यान रखे अब जो है, वो दूसरी बात की करें क्या, ये तो होए थोड़े जो बड़े बड़े changes जिन में actually आपके energy लगती है, अब मैं आपको कुछ वैसे solutions बताऊंगे, जिसमें energy कम लगेगी, मगर result definitely आता है, आपके घर में अगर जगा है कि आपको पेड या पौधा लगा सकते हैं तो pomegranate, जो अनार है, अनार का पेड ज़रूर लगा है, क्योंकि अनार जो है, it is considered as one of the most you know, fertile fruits in function जो definitely आपके घर में, आपको conceive करने में help करेंगे, नमबर 2, place some uncooked rice below your bed, आपने bed के नीचे, किसी भी बरतन में, को थोड़े से जो है, uncooked rice, raw rice जो है, वो आप अपने bed के नीचे रखतीजिए, किस दिन रखें, वो जानने के लिए हमें जरूर रिंग कीजिए, because my team will tell you the auspicious days, जो उस भी मन्त में, जब भी आप हमारा ये वीडियो देखते हैं, या सुनते हैं, और प्लान करते हैं, कि कौन-कौन से दिन को, आप किस टाइम पे जो है, वहां रख सकते हैं, तीसरा जो है, एक rabbit की picture, जो है, rabbit या group of rabbits, basically आपको pair में रखना है, अगर आप रखते हैं, तो वो बहुत ही शुप माना जाता है, because I'm sure बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, कि जो rabbits होते हैं, they have a tendency, कि they can get pregnant, while they are already pregnant, that is one reason, कि वो एक पूरे season में भी, they can have multiple little ones, तो इसलिए ज जो है, एक group of rabbits की, आप picture भी अपने room में hang कर सकते हैं, आपके bed की, जब मैं बात कर रही थी, तो एक point आपको बताना भूलगी, कि अगर आपके bed के साथ side tables हैं, तो make sure कि side tables दोनों जगा हो, एक side table रखना हमेशा, relationship में तो problem देता ही, कही ना कहीं differences आते हैं, एक जो partner है, वो हमे जिए, and do let us know, I would pray that in case आप, जो जो लोग I'm sure this video को सुन रहे हैं, जिनकी life में अभी तक ये सुख उन्हें नसीब नहीं हुआ है, तो मेरी prayers हमेशा उनके साथ रहेंगी, मेरी best wishes हमेशा उनके साथ हैं, कि वो जल्दी हमारी tips को अपनाएं, और good news जो हैं, वो हमें definitely सुनाएं, wish you all the very best and let me know if there's anything else that I can help you out with, stay in touch.